और बहुत स्वागत है आपका धन तेरस कातियोहार बस अब आने कोई है कुछी दिन बचे हैं और धन तेरस के दिन अगर आप सुबह उठते ही एक दो काम है ऐसी जिसे कर लेते हैं तो यकिनन धन में तो तेरा गुना बरकत होगी ही आने वाला पूरा साल आपका खुसियों से बहर जाएगा जी है जैंदोस्तो यह 100% सत्य है लेकिन करेंगे क्या सबसे पहठी बात तो महिलाएं इस दिन या पुरूष हैं तो आप भी कर सकते हैं लेकिन महिलाएं करें तो ज्यादा अच्छा है क्योंकि महिलाएं घर की लक्षमी होती हैं आप करेंगी क्या सुबह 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 कर उठने के बाद अपने मुख्य दर्वाजे के दोनों चोखट में थोरा थोरा जल डाल दें और यह डालेंगी घर के अंदर से ही डालना है बाहर से नहीं डालना है दौर पे जब भी कोई आए चाहे वह चिडियां ही क्यों नहों कुछ ना कुछ उसे खाने के लिए जरूर दे आपके पास जो भी है एक छोटा से रोटी का टुकरा भी दे सकते हैं अगर कोई मांगने के लिए आता है तो कुछ खाने की बस्तू दे पैसे मत दीजिए हम कभी किसी को नहीं कहते हैं कि आप पैसे दान करें बिल्कुल भी नहीं आप खाने पीने की बस्तू दान कर सकते हैं पर पैसे दान मत कीजिएगा क्योंकि सब को सूट नहीं करता अगर अपने हातों से लक्षमी को दे देंगे तो फिर मुस्किल में आ ज जब भी सफाई कर लीजे कीचन की तो आप अपनी कीचन में किसी बरतन में पानी भर के जरूर रख दीजेगा और यहां पर एक और चीज जब आप चुला को रोटी बनाने के बाद आफ करती हैं तब दूद का छीटा एक दोबुन डालकर बंद कर से आफ करें या फिर जब आ जाएंगी सेकेंगी तब जो उसकी गंध उठेगी वह आपके जीवन के सकारत्मक्ता को बढ़ाता है और वास्तु दोस्त को भी दूर करता है मा लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं इसके साथ ही कभी भी पूरा घर अंधेरा करके मत रखिए इससे भी निगेटी बुड़ जादा बढ़ जाती है तो पूरे घर में कहीं ने कहीं एक छोटा ही सही नाइट बॉल्ट जलाएं थोरा से देर के लिए ही सही आप केंडल जला सकते हैं आपके घर में पूजा पाठ तो होता ही होगा चाहे आप किसी भी धर्म के हो आप प्राठना तो खरते होगे क्योंकि मंत्र क सकती सबसे बड़ी सकती है अगर आप के जैसे जीवन में कभी कभी क्या होता है न देव गुरू रूट गया तो ना संतान का सुख मिलेगा ना धन का सुख मिलेगा ना ही मान समान बढ़ेगा तब रोज एक नियम बना ले एक लोटा जल में एक चुटकी हल्दी डालकर रविवार के दिन को छोड़ कर तूलसी के नीचे दिया बाती करें घीका दिया होगा इसमें मौली धागा की या लाल धागे की बाती बनाईए और तूलसी की प्रिक्रमा करते वे ओम नमो भगवते वासु देवाय मंत्र का जब करें बहुत सिंपल उपाय है लिकिन जीवन जरूर कीजिए आपका बुद्ध भी बहतर होगा आपके बुद्धी बहतर होगी लच्छमी खुस रहती हैं बहुत बार बहुत सारे ऐसे लोग हमें मैसेज करते हैं बहुत तकलीफ है पती से साथ नहीं बनती परिसानी बहुत है गाली गलोज मार पीट करते हैं अच्छी बात नहीं है अगर आप ऐसा करेंगे तो आप खुद भी टेंसर में रहेंगे और आपके घर में भरकत भी नहीं होगी घर में खुसियां लाइए क्यूंकि जब आप थोड़े से उम्र दराज होंगे अभी आप यंग हैं बहुत पत्नी के साथ बत्यमीजी कर रहे हैं लेकिन दूसरी बात नियमित रूप से प्रार्थना करें आप जो भी धम के मानने वाले हैं हर गुरुवार के दिन अपने पास के किसी भी मंदिर गुर्दवारे मस्जिद में जाईए सर जुकाईए प्रार्थनाएं करने से आपका भाग्योदय होता है रात में भूल कर भी किसी क दूद, दही, नमक, सहद, लहसन, प्याज, या फिर पैसे जिसे लिक्विड बनी कहते हैं मत दीजे लक्षमी खड़े खड़ा आपके घर से चली जाएगी और ऐसा माननेता है रात में देने से परिसानिया बढ़ती है घर में बाद भी बाद बढ़ते हैं और जीवन में पैसा से सुकसान्ती नहीं आता सुकसान्ती के लिए गुरहों को बेतर करना होता है तो यह चोटे उपाय तो हैं पर हैं बड़े काम के अगर आपको लगे घर में बहुत वास्तु दोस्त बढ़ गया है तो आप अपने कीचन में एक काच की कटोरी में फिटकरी का एक टुक हुआ को आप साफ करके काच की कटो को उसी में रखें नियमित रूप से या नि मंगल वारிया सनी वार के दिन एक नियम बना ले सांध के समय कपूर के साथ मॉंग जलाईए एक अ कपूर बिना नमक का तो कीचन ही अदूरा है अब यह जो नमक है इसको एक आप अपने घर के दक्षिन पस्चिम कोने में याद रखिए दक्षिन पस्चिम कोने में एक काच के गलास में पानी ले ले पानी आपको तीन भाग रखना है अब उसमें एक चमश या दो चमश नमक डाल द अगर नमक पानी सूख रहा है तुसमें पानी डाल दे कहने कातात पर यह जो पानी है गर की नकातमक उरजाओं को सोख लेता है नेमित रूप से हर मंगल सनीवार के दिन आप सर्सों के तेल के दिया में चुकि आपके घर में देखिए दियाबाती होता होगा सबके घर में होता है सिर्फ थ्रस्डे के दिन ब्रहस्पतिवार के दिन आप घी का दिया बाती कीजिएगा सामके समय अन्ने दिनों में सरसों के तेल में एक लॉंग या फिर एक काली मिर्च डाल कर ही दिया बाती दिखाईए याद रखिए लॉंग या काली मिर्च इससे आपके उपर अगर किसी ने कुछ किया होगा तो वापस उसके पास चला जाएगा नियमित रूप से कुछ नो कुछ दान करते रहें खाने पीने की वस्तु किसी को वस्तर की आब सकता है आपके पुराने कपड़ें उसे धोलें अच्छे से फ्रिसक से धोलें बिना धुलेवे कपड़े किसी को मत दीजेगा वरना आपका भाग ये चला जाएगा दान करते रहें अपने घर के मुख्य दर्वाजे को सजावट के साथ रखें हमेशाई जैसे कि आम के पत्तों का बंदन बार लगाईए आप अगर सोम बार के दिन लगाएंगे तो आपका भाग योदय है वो होगा बिस्पती बार के दिन लगाएंगे आपका स्वास्त बढ़ेगा तो इस तरह से रभी बार के दिन लगाएंगे आपका मान सम्मान यस बढ़ेगा जिस भी दिन आपको इच्छा हो आप लगाईए और नियमित रूप से आठ दिन या पंदर दिन में चेंज करते रहें घर के मुख्य दर्वाजे पर स्वास्तिक का निसान ओम का को बनाईए वैसे आप स्वास्तिक हल्दी और चावल के पेश्च से भी बना सकते हैं और इसे जब भी कोई बड़ा अफसर हो अच्छे दिन हो उसको रिपीट कीजिए फिर से उस महां पर बनाईए स्वास्तिक के दोनों से तरफ दो खड़ी रेखाएं जरूर डालिएगा क्योंकि ये खड़ी रेखा हैं आपके घर की लक्षमी को बांदा है लक्षमी बंधी रहेगी तो आपके घर में रहेगी स्वास्तिक को खुला कभी मत छोड़िये चाहें आप कहीं भी बनाते हैं और भूल कर भी घर में बहुत सारी लोग क्या करते हैं ग्रिल में स्वस्तिक बनवा लेते हैं, दरवाजे में स्वस्तिक बनवा लिए, वेल्डिंग करवा के मत कीजिएगा, वास्तु दोस्त पैदा करता है, बहुत सारे होते हैं निसाना बनाईए, भूल कर भी जारू को कि आते जाते लोगों का नजर उस पर ना पड़े जब भी आपके घर में नई जाड़ु आती है तो उसमें मौलिध हागा जरूर बांधिये ऐसा करने से आपके लक्षमी को आपने बांधिया ऐसा माना जाता है किसी के साथ जारु सेर नहीं करना चाहिए घराई लक्षमी चल लगता होगा पोच्छा भी लगता होगा लेकिन आज के दिन जल डाल कर दो दीजेगा फिर जारु लगाईएगा यकीन मानिए नजर बाधा ग्रह बाधा जो भी दोस होंगे जीवन में वह तो हटेगा ही और यहां से मालक्षमी के आने का जो रास्ता है वह साफ होता है वह सोक या आम आप जितने मर्जी पत्ते लेया यह पर जोड़ा में मत लगाईएगा जैसे आप 11 पत्ते 21 पत्ते और यह नो पत्ते भी हो सकते हैं इन पत्तों को आप किसी भी पतली धागा या फिर रसी के सहारे आप अच्छे से बांध बांध कर बंदनवार बनाएगा अब बंदनवार क्या होता यह तो आपको पता ही है चोखट में जो हम लोग लटकाते हैं ना सजाने के लिए तोरण जिसे कहते हैं बस वही यह आप सुबह सुबह ही बिना नहाय भी कर सकते कोई दिक्कत नहीं है इसे अच्छे से सजा ले पूरे घर की सफाई करवाएं और यह तो इसमें नमक मिलेवे पानी से पोछा लगवाईएगा इस बात का ध्यान अख रहा है आपको अब क्या करना है इतने सारे काम करने के बाद आप असनान बेगयर कीजिए पूजा पाठ कीजिए और मातारानी को आने का उनका आगमन का आप स्वागत करने का त्यारी बनाएंगे कैसे सिंदूर और घी मिक्स करके बनाईए या फिर सिंदूर में तेल लेकिन ज्यादा अच्छा रहेगा सिंदूर घी मिक्स करें गारहा सा पेस्ट बनाए अब अपने दाहिने हाथ के अनामिका उंगली रिंग फिंगर जिसे कहते हैं उससे स्वास्तिक बनाए दोनों साइट मुखी दरवाजा की चोखट में बाहर की योड से और यह स्वस्तिक आप ज्यादा बड़ा मनी बनाईएगा छोटा ही बनाईएगा और स्वस्तिक के दोनों तरब दो खड़ी रेखा हैं हमने पहले वी वीडियो में बताया है बिल्कुल उसी हिसाब से आप बन अब यह कैसे बनाएंगे धन की पोटली एक पीला कपड़ा लें आप नया भी ले सकते हैं और पुराना भी ले सकते कोई दिक्कत नहीं है पीला कपड़ा लेना है साफ सुत्रा दुलावा होना चाहिए इसमें नमक आज जो आप धन तिरस के दिन खरी देंगे ना वही नमक आपको लेना है नमक लीजे अब नमक के साथ आप थोड़ा सा हिंग थोड़ी सी हल्दी आप चाहें तो हल्दी की गांट भी रख सकते हैं और इसमें आपको डालना है आजवाइन एक चुटकी ज्यादा नहीं यह है आपके धन की पोटली अब इस धन इसमें आप सर्सों भ बांद कर अपने किचन में ऐसे जगह रखें कि बाहरे ब्यक्ति का नजर ना पड़े आपका नजर पड़ता है तो कोई बात नहीं है यह धन की पोटली है पूरा साल आपके किचन में बरकत बनी रहेगी और मा अनपुर्णा का रहना मा लक्ष्मी का बरकत बनाना जीवन मे बहुत जरूरी है यह तो हो गई अब आप क्या करेंगे चावल जो अक्षत होता है थोड़ा सा जल में भीगो दे उसे मिक्सी में पीस लें काढ़ा सा पेस्ट उसमें थोड़ा सा हल्दी का पॉडर मिलाईए अब इससे आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर लिखिए ओम लिखेंगे कहां यह चोखट के ठीक ऊपर में बीचो बीच आपको बनाना है ओम लिखना है और आप चाहें तो घर के अपने जितने भी दरवाजें लगा सकती है कोई दिकत नहीं है लेकिन मुख्य दरवाजे पर आपको जरूर बनाना है और बंदन बार तो सुबही ल रहे यह बहुत ही कारगा रूपा है कीजिए हम आपसे मिदा लेते हर हर महादे